अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम आपको बहुत ही क्विकली बन जाने वाला एक Starter...बता रहे हैं, जो चिकन से बनेगा। ये चिकन स्टिक है, जिसे आप अक्सर पार्टियों में या किसी फंक्शन में आपने ज़रूर खाया होगा। तो इसे बनाने के लिए बस आपको हरा धनिया, थोड़ा सा लहसुन, अदरक और कुछ हरी मिर्च चाहिए। इसे आप रफली चॉप कर लीजिए। रफली चॉप करके इसे एक चटनी की तरह बना लीजिए। और ये हमारे पास 300 ग्राम्स बोनलेस चिकन है, जिसके क्यूब्स हैं छोटे-छोटे। उसे ऐड कर दीजिए। साथ में नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, ब्लैक पेपर पाउडर यानी काली मिर्च और एक नींबू ऐड करना है। अगर आपके पास चिकन की क्वांटिटी ज़्यादा है तो मसाले की क्वांटिटी आप ज़्यादा कर लीजिएगा। इसे मिला दीजिए अच्छे से। साथ में इसमें कलर के लिए थोड़ी सी हल्दी भी ऐड कर दीजिए। ये बहुत ही मज़ेदार बन के तैयार होता है, बहुत ही कम मसालों से और बहुत जल्दी बन जाता है। तो आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए। इसे 5-10 मिनट के लिए मैरिनेशन के लिए छोड़िए। और ये हमारे पास ब्रेड क्रम्स है, वो तो आपको आता होगा कैसे बनता है। तो बस इसे हमने टूथपिक इस तरह से लिया है और इसमें इसको असेंबल किया है। तो 3 या 4 पीस इसमें आ जाएंगे। जितने आ जाएं उसमें आप इजीली जैसे आ जाएं वैसे डाल दीजिए। तो ये देखिए इस तरह से इसमें हमने इसे असेंबल किया और उसके बाद इसे ब्रेड क्रम्स में कोट करना है। तो ये इसे हाथ से प्रेस करके अच्छे से दबा दबा के कोट कर दीजिए। तो ये हमारी स्टिक तैयार हो गई। तो हम आपको बता रहे थे इसे ज़्यादा मैरिनेशन के लिए रखने की ज़रूरत नहीं। अगर आपके पास टाइम है तो 5-10 मिनट के लिए छोड़िए, वरना फटाफट बना सकते हैं। तो ये देखिए ये सारी स्टिक्स हमने इस तरह से तैयार कर ली और इसके बाद इसे डीप फ्राई कर लेंगे। तो एक बार ऑयल को अच्छे से गर्म हो जाने दीजिए, फिर उसे मीडियम कर दीजिए और मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई करना है। एक बार इस पर अच्छा सा कलर आ जाए तो फिर फ्लेम स्लो कर दीजिए और इसे अलट-पलट कर स्लो फ्लेम पे पका लीजिए। और इधर हमने फ्रेंच फ्राइज़ भी सोचा बना लें, तो थोड़ा सा मेरे पास आलू था और ये हमारे पास बचा हुआ मैरिनेशन था, उसे इसमें हमने ऐड कर दिया। साथ में सॉल्ट टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड किया और एक चम्मच भर के, बड़ा स्पून भर के कॉर्नफ्लोर और ब्रेड क्रम्स बची हुई थी, ब्रेड क्रम्स ऐड कर दिया। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है।
आलूओं को दो तीन बार अच्छे से वॉश कर लीजिएगा कट करने के बाद और उसे अच्छे से ड्राई कर लीजिएगा। इधर ये हमारा चिकन देखिए पक रहा है और इस पर बहुत ही प्यारा सा कलर आ गया है। थोड़ी देर के लिए स्लो फ्लेम रखिएगा ताकि ये अंदर तक पक जाए। तो एक बार हमारी रेसिपी ज़रूर ट्राई करिए, इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगी। शाम के टाइम आप इसे स्नैक्स के तौर पे भी फटाफट बना सकते हैं। इसमें कुछ ज़्यादा मसाले भी ऐड नहीं होते हैं और टेस्ट लाजवाब। तो इधर हमने बचे हुए ऑयल में अपने फ्रेंच फ्राइज़ को भी फ्राई कर लिया है। एक बार इसे slow flame, slow to medium flame पे फ्राई करके निकाल लीजिए। उसके बाद दोबारा इसे फिर से फ्राई करिए। तब ऑयल बहुत अच्छे से गर्म होना चाहिए। फिर उसके बाद तेज़ फ्लेम पे ही इसे दोबारा ऐड कर दीजिए और अच्छा सा कलर आने तक पका लीजिए। इस तरह से आप पकाएंगे तो ये बहुत ही क्रिस्पी बनके तैयार होगी। तो ये हमारे फ्राइज़ भी बनके तैयार हैं। तो ये लीजिए आपके सामने हमने मज़ेदार सा फ्रेंच फ्राइज़ के साथ चिकन स्टिक बनाया है। चलिए इसे सर्व करते हैं। तो सबसे पहले बच्चों के पापा को।
आलिया मज़ा आ गया। कौन है? आलिया नहीं क्या?
नहीं मैंने नहीं मम्मी ने बनाया है।
Thank you Alia.
Welcome.